Hello everyone, इस टैप के question हमेशब competition exam में आते हैं और हमें confuse कर देते हैं यहाँ पर हमें A multiplied by B, मतलब कोई दो number से जिनका multiplication 70 है और उनका addition जो है वो 19 है और हमें find out करना है numbers का reciprocal का sum क्या होगा तो अगर इसका simply मैं आपको answer बताऊं तो इसका answer हो जाता है denominator में 70 and numerator में 90 अगर हम इसका logic देखें कि इसके पीछे इसका logic क्या है तो अगर आप यह देखेंगे A and B है अगर अब इसका LCM लेते हो तो वो क्या होगा A, B और फिर जो है number यहाँ हो जाएगा B, यहाँ हो जाएगा B plus A हो जाएगा तो A plus B की value already given है 19 और A भी मतलब A multiplied by B 70 तो इस तरह से हम directly भी इसका answer लिख सकते है 19 upon 70 यह वारा question आपको homework में करना है और आपको बताना है कि इसका क्या answer मिलता है जाएगा